सावधान प्रारंभ करते हैं। आवाज़ आ रही है मेरी?
आ रही है, आ रही है।
ओम नमः सिद्धेभ्यः। नमो अरिहन्ताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सब्बसाहूणं मंगलं भगवान वीरो मंगलं गौतमो गणी मंगलं कुंद कुंदार्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं जैनं जयतु शासनं। यस्य स्वयं स्वभावाप्ति अभावे कृतस्न कर्मण तस्मै संज्ञानरूपाय नमोस्तु परमात्मने। प्रगटा सहज स्वभाव निज हुए करम अरिनाश ज्ञान रूप परमात्म को प्रणमु मिले प्रकाश प्रणमु मिले प्रकाश। <clears throat> आचार्य पूज्यपाद स्वामी द्वारा विरचित यह इष्टोपदेश नामक ग्रंथ जो कि इक्यावन गाथाओं में निबद्ध है और इक्यावन गाथाओं के माध्यम से जो हमको हमारे ज्ञायक को बता रहा है, ज्ञायक का उपदेश दे रहा है, ऐसा सुंदर व अनुपम ग्रंथ। इसी ग्रंथ पर हमारी चर्चा चल रही है। आचार्य पूज्यपाद स्वामी यहाँ बता रहे हैं कि आत्मा ही आत्मा का गुरु है। वास्तव में इसे जगत में इस आत्मा का कोई दूसरा गुरु नहीं है। फिर शिष्य की शंका आई थी तो फिर जगत में किसी को गुरु माने या नहीं माने, जगत में इतने हमको पढ़ाने वाले हैं, सिखाने वाले हैं, <clears throat> तो उनको गुरु कहें कि नहीं कहें। तो आचार्य देव ने बहुत सुंदर बात पैंतीस नंबर की गाथा में कही, जिस पर चर्चा चल रही थी हमारी। पैंतीस नंबर की गाथा पढ़ते हैं।
नागो विगत्व मायाति विज्ञो न गत्वमृच्छति निमित्त मात्र मन्यस्तु गतेर्धर्मास्ति कायवत। क्या कह रहे हैं? चर्चा कर चुके हैं हम वैसे एक दिन इस पर। ना अज्ञ, जो पुरुष अज्ञानी है, अज्ञो अर्थ अज्ञानी है, विगत मायाति, उसको कोई विज्ञ नहीं कर सकता, ज्ञानी नहीं कर सकता। और विज्ञो जो ज्ञानी है, ना अज्ञत्व, उसको कोई अज्ञानी नहीं कर सकता। क्योंकि जो अन्य पदार्थ हैं जिनको आप गुरु कहना चाह रहे हैं, वो धर्मास्ति कायवत निमित्त मात्र हैं। वास्तव में इस आत्मा का गुरु तो आत्मा ही है। इस प्रकार की बात यहाँ कह रहे हैं। अग न पावे बेगता, नहीं बेगता अग, पर तो मात्र निमित्त है, जो गति में धर्मास्त। पिछली क्लास में चर्चा की थी इस पर कि वास्तव में हमें ज्ञानी कौन बना सकता है, हमको ज्ञान देने में कौन समर्थ है। वास्तव में मुझे ज्ञान देने में अजीव और पुद्गल तो समर्थ है ही नहीं, लेकिन कोई जीव द्रव्य भी मुझे ज्ञान देने में समर्थ नहीं है। कोई जीव द्रव्य भी मुझे ज्ञानी बनाने में समर्थ नहीं है। पहली बात तो मेरा ज्ञान मुझसे छूटा नहीं है, और दूसरा किसी का ज्ञान मेरे ज्ञान में आ नहीं सकता, क्योंकि ऐसा मैं जीव तत्व हूँ। ऐसा मैं जीव तत्व हूँ कि मेरा ज्ञान दर्शन किसी दूसरे में नहीं है, मेरा ज्ञान दर्शन दूसरे में जाता नहीं है, और मेरा ज्ञान मेरे में दूसरे का ज्ञान दर्शन आता नहीं है। ऐसा मैं जीव तत्व हूँ। तो जब मैं ऐसा हूँ तो मुझे कौन ज्ञानी बना सकता है और कौन अज्ञानी बना सकता है? मेरे ज्ञान को मुझे कौन ज्ञान दे सकता है और कौन मेरे ज्ञान को हर सकता है? अर्थात इस जगत में कोई भी ऐसी वस्तु नहीं है जो मुझे ज्ञान दे दे या मेरे ज्ञान को हर ले। <clears throat> इसीलिए यहाँ पर कह रहे हैं कि अज्ञानी को ज्ञानी नहीं बनाया जा सकता और ज्ञानी को अज्ञानी नहीं बनाया जा सकता। यह तो उसकी योग्यता पर डिपेंड करता है कि उसकी योग्यता कैसी है। हमने पिछली क्लास में बात की थी, तत्समय की योग्यता की बात भी की थी। योग्यता के अनुसार काम होता है, हमारे कहने या करने से काम नहीं होता है। एग्जाम्पल भी दिए थे बहुत सारे, मारीची का एग्जाम्पल भी लिया था, शांतिनाथ भगवान के जीव का एग्जाम्पल भी लिया था।
शिवभूति मुनिराज का उदाहरण भी लिया था हमने कि हम कहाँ किसका भ्रम पाल कर बैठे हैं, किसका हम मान करके बैठे हैं कि इसने हमारी बात मान ली, इसने हमारा कहना मान लिया, इसने हमारा ऐसा कर लिया, कि वास्तव में जगत में कोई किसी का कहना नहीं मानता है। ये तो हमको लगता है कि नहीं, हमारा कहना मान रहा है, हमको ऐसा लगता है। कब लगता है हमको ऐसा? जब जो हम कहते हैं और उसी रूप उसकी तत्समय की योग्यता होती है सामने वाले की, तो वो उसी रूप व्यवहार करता हुआ दिखाई देता है। और जब वो व्यवहार करता हुआ दिखाई देता है तो हमको लगता है कि हाँ, इसने हमारी बात मान ली, हमने जैसा कहा वैसा इसने मान लिया। लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। इसलिए यहाँ कह रहे हैं कि वो धर्मास्तिकायवत है, निमित्त मात्र है। जैसे धर्मास्तिकाय गमन नहीं कराता, उसी प्रकार यह गुरु भी और अन्य पदार्थ भी हमको ज्ञान नहीं कराते। तो ज्ञान कौन कराता है? कि आत्मा ही आत्मा का ज्ञान कराता है, इसीलिए आत्मा ही आत्मा का गुरु है। इस प्रकार की बात यहाँ आचार्य पूज्यपाद स्वामी कह रहे हैं। देखो अन्वयार्थ तो पढ़ ही लिया इसका लगभग, टीका थोड़ी बहुत पढ़ ली थी शायद, इसको पढ़ लेते हैं दोबारा टीका को, अन्वयार्थ पढ़ लेते हैं पहले। जो पुरुष अज्ञानी है अर्थात तत्व ज्ञान की उत्पत्ति के लिए अयोग्य है, वह विज्ञ नहीं हो सकता, और जो विशेष ज्ञानी है वह अज्ञानी नहीं हो सकता। जैसे जीव पुद्गल की गति में धर्मास्तिकाय निमित्त मात्र है, उसी तरह अन्य पदार्थ भी निमित्त मात्र है। देखो क्या कह रहे हैं, भद्र, भद्र कहकर संबोधित कर रहे हैं आचार्य पूज्यपाद श्याम, आचार्य ये पंडित आशादास जी की टीका है। भद्र अग्र अर्थात तत्व ज्ञान की उत्पत्ति के लिए अयोग्य, जो अयोग्य, अयोग्य कौन है? तत्व ज्ञान की उत्पत्ति के लिए अयोग्य कौन है? जो सुनते नहीं है वो अयोग्य है कि कौन अयोग्य है? कौन है अयोग्य? तत्व ज्ञान की उत्पत्ति के लिए अयोग्य कौन है, बताइए आप।
पुद्गल आदि अयोग्य पाँच द्रव्य अयोग्य ही है वहाँ ज्ञान स्वभाव ही नहीं है।
पाँच द्रव्यों की बात ही नहीं कर रहे यहाँ पर हम। मैंने ये पूछा तत्व ज्ञान की उत्पत्ति के लिए अयोग्य जीव कौन है? जो सुनता नहीं है, जो पढ़ता नहीं है, कौन है अयोग्य?
अभव्य जी अज्ञानी।
भव्य जीव।
जैन से दिख रहा
देखो अयोग्य एक तो सिंपल सा अर्थ है, अब अव्यय जीव लिखा हुआ भी है यहाँ पे, लेकिन तत्व ज्ञान की उत्पत्ति के लिए अयोग्य वो है जिसकी अभी योग्यता नहीं है, जिसकी अभी
अभव्य जी।
योग्यता नहीं।
तत्समय की योग्यता नहीं है उसके तत्व ज्ञान की उत्पत्ति नहीं हो सकती। फिर चाहे कोई, फिर आचार्य कुंद कुंद देवी क्यों ना आ जाए समझाने, ये उसकी तत्समय की योग्यता नहीं है तो उसकी तत्व ज्ञान की उत्पत्ति नहीं हो सकती। तो ये अयोग्य का अर्थ एक तो योग्य नहीं है और दूसरा हम कह सकते हैं उसकी अभी तत्समय की योग्यता नहीं है ऐसी।
ऐसे अभव्य आदि जीव धर्मचार्य आदि के हज़ारों उपदेश से भी जो धर्म आचार्य हैं, उनके हज़ारों उपदेश सुन ले, वो साक्षात आकर उपदेश दे दें तो भी विज्ञत्व को, तत्व ज्ञान को प्राप्त नहीं कर सकता। अर्थात ज्ञानी पने को प्राप्त नहीं कर सकता, तत्व ज्ञान को प्राप्त नहीं कर सकता। तथा कहा है कि स्वाभाविकम, किसी कार्य की उत्पत्ति में स्वाभाविक क्रिया और गुण की अपेक्षा रहती है। सैकड़ों व्यापारों से भी बगुला तोते की तरह पढ़ाया नहीं जा सकता। <clears throat> जैसे तोते को सिखा दिया जाता है, तोता वैसा बोलता है, वैसा आप यदि बगुले को लाकर सिखाना चाहें कि भाई तोता भी पक्षी है, बगुला भी पक्षी है, तो जैसे हमने तोते को सिखा दिया वैसे हम बगुले को सिखा दें कि नहीं सिखा सकते आप, क्योंकि सिखाने की सामर्थ्य आपकी नहीं है। तोता <coughs> तोते में योग्यता है उस तरीके की, तो वो सीख के याद करके बोल लेता है, बगुला नहीं कर सकता। <clears throat> इसी तरह विज्ञ अर्थात तत्व ज्ञान से परिणत जीव हज़ारों उपायों से भी अज्ञान पने को प्राप्त नहीं होता, अर्थात तत्व ज्ञान से परिभ्रष्ट नहीं होता। जो तत्व ज्ञानी जीव है उसके ऊपर कितने भी विघ्न आए, हम कितने उपाय करें कि उसका तत्व ज्ञान उससे हट जाए, कि तत्व ज्ञान से भ्रष्ट नहीं हो सकता। हमको लगता है कि हम तो बहुत पढ़ते हैं, हम बहुत तत्व ज्ञानी हैं, लेकिन क्या करें, अब ये स्त्री पुत्र हमको हमारे तत्व ज्ञान को वो कर देते हैं, भ्रष्ट कर देते हैं, हमारे तत्व ज्ञान को बने नहीं रहने देते, हमें धर्म नहीं करने देते। तो यहाँ कह रहे हैं जो धर्मी जीव है उसके, उसको धर्म से कोई भ्रष्ट नहीं कर सकता। उसकी स्वयं की योग्यता, उसके स्वयं के परिणाम ही उसको धर्म से भ्रष्ट करते हैं। दूसरा जगत में कोई भी उसको धर्म से या तत्व ज्ञान से भ्रष्ट करने में समर्थ नहीं है। तथा पद्मनंदी पंचमी शतिका में कहा है, जिसके भय से घबरा कर दुनिया के लोग मार्ग छोड़ दें, यहाँ वहाँ भाग जाएँ। ये पढ़ लिया था यहाँ तक शायद, चलो कोई नहीं। जिसके भय से घबरा कर दुनिया के लोग मार्ग छोड़ दें, यहाँ वहाँ भाग जाएँ, ऐसा वज्र पड़ने पर भी प्रसम भाव संपन्न योगी जन योग से चलायमान नहीं होते। तो जिन्होंने ज्ञान रूपी प्रदीप से मोह रूपी महाअंधकार का नाश कर दिया है, ऐसे सम्यक दृष्टि जीव शेष परिचयों के आने पर क्या चलायमान होंगे? नहीं, वे कभी भी चलायमान नहीं होंगे।
कि जब प्रथम भाव से संपन्न जो योगी हैं वो चलायमान नहीं होते, तो जिन्होंने मोह का नाश कर दिया है, ऐसे मोह के नाश वाले जीव परिसरों के आने पर कैसे चलायमान होंगे कि नहीं होते। तो देखो फिर यहाँ पर क्या कहा, इस प्रकार तो बाह्य निमित्त उड़ जाएँगे, अर्थात उसका निराकरण हो जाएगा। यदि आप ऐसा कहोगे कि भाई बाहर का कोई कुछ करता ही नहीं है, कोई कुछ करने में समर्थ ही नहीं है, तो फिर बाहर का सब उड़ जाएगा। बाहर के गुरुओं को हम गुरु क्यों मानेंगे, फिर हम किसी की क्यों सुनेंगे, फिर हम क्यों पढ़ेंगे? जब पढ़ने से ज्ञान होता नहीं, सुनने से ज्ञान होता नहीं है, शास्त्रों से ज्ञान होता नहीं है, गुरु से ज्ञान होता नहीं है, तो फिर हम गुरु की क्यों सुने और शास्त्रों को क्यों पढ़ें? फिर तो सारे निमित्त उड़ जाएँगे। सही है कि गलत है बात?
गलत है।
क्या गलत है?
निमित्त का बिना निमित्त के काम होने ही नहीं है, है और, और मतलब निमित्त की अनिवार्यता है अनुकूलता है और उपादान का योग्यता चाहिए।
देखो क्या कह रहे हैं यहाँ पे देखते हैं। इस प्रकार तो बाह्य निमित्त उड़ जाएँगे, ऐसा प्रश्न किया कि ऐसे तो फिर सारे निमित्त उड़ जाएँगे। देखो वास्तव में तो निमित्त की अनिवार्यता है, नो डाउट कि किसी भी कार्य के दो कारण चाहिए, उपादान कारण भी चाहिए, निमित्त कारण भी चाहिए, लेकिन बलवान कारण तो उपादान ही है, निमित्त में कोई दम है नहीं।
उपादान
तो आ, लेकिन देखो यहाँ क्या कहना चाह रहे हैं, आगे पढ़ते हैं।
सहयोगी है।
अन्य अर्थात गुरु <coughs> तथा शत्रु आदि प्रकृत कार्य की उत्पत्ति में तथा नाश में निमित्त मात्र हैं, क्योंकि वहाँ योग्यता ही साक्षात साधक है। प्रकृत कार्य की उत्पत्ति में अर्थात जो हो रहा है कार्य, उस हो रहे कार्य की उत्पत्ति में और नाश में निमित्त मात्र है। जो कार्य हो रहा है उसकी उत्पत्ति में निमित्त है, जो कार्य नाश हो रहा है उस कार्य की नाश में निमित्त है, करने में निमित्त नहीं है, करने में या नाश करने में निमित्त नहीं है। जो कार्य हो रहा है <coughs> उसमें मात्र निमित्त है। हमको लगता है कि नहीं, भगवान के दर्शन करने से दर्शन होता है, होता है कि नहीं होता? जिन दर्शन कर निज दर्शन पा, होता है कि नहीं होता? जिनेन्द्र देव के दर्शन से सम्यक दर्शन
होता है।
होता है। तो हमको तो नहीं हुआ आज तक, इतने दिन हो गए जिनेन्द्र जिनेन्द्र देव के दर्शन करते करते।
लेकिन जैसा दर्शन करना चाहिए वैसा नहीं किया।
वो तो वो तो वो तो एक रीजन है ही कि वास्तव में हमारा दर्शन ऐसा नहीं है गौतम गणधर जैसा, तो एक ही दर्शन में निहाल हो गए।
हम्म,
लेकिन उपादान योग्यता नहीं है उस तरीके की, तो फिर निमित्त भी क्या करें।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ ये कहना चाह रहे हैं कार्य निमित्तों से नहीं होता, कार्य तो उपादान से ही होता है।
बात।
और जब उपादान होता है, उपादान की योग्यता होती है, तो फिर निमित्त ना रहे ऐसा संभव ही नहीं है। निमित्त तो आते ही आते हैं, निमित्त तो आएँगे अपने आप, बिना बुलाए आएँगे। आप नहीं बुलाओगे तो आएँगे।
आएँगे।
जहाँ आपको लगेगा यहाँ निमित्त नहीं आ सकते वहाँ निमित्त आएँगे। एग्जाम्पल दिया था मैंने शायद पिछली क्लास में कि सती सीता गर्भवती अवस्था में जब उस भयंकर जंगल में, जंगल कोई सिंपल <laughs> साधारण जंगल नहीं था, जिस जंगल में सीता को छोड़ा गया था वो जंगल कोई साधारण जंगल नहीं था।
पंखा बंद कर दीजिए।
पद्म पुराण में आता है भयंकर भयंकर जंगल था, अंधकार से युक्त, जहाँ प्रकाश की किरणें ना पहुँच सकें, इतना भयंकर जंगल था। अब कोई सोच भी नहीं सकता ऐसे भयंकर जंगल में उसको कोई सहायता मिलेगी। लेकिन उपादान की योग्यता थी तो निमित्त मिल गए अपने आप। तो निमित्तों के निमित्तों के भरोसे बैठना भी नहीं है, वो लाइन भी आती है, निमित्तों का इंतजार भी नहीं करना पड़ता और निमित्तों को बुलाना भी नहीं पड़ता। निमित्त स्वयं आते हैं। तो भाई निमित्त उड़ जाएँगे क्या कि नहीं, हम कह तो रहे हैं ना कि वो भी कार्यकारी हैं, लेकिन किस प्रकार कार्यकारी हैं कि धर्मास्तिकायवत। हम उड़ा नहीं रहे निमित्तों को। आचार्य पूज्यपाद स्वामी ये कह रहे हैं कि निमित्तों को उड़ा नहीं रहे हम। हम ये नहीं कह रहे कि भाई आप आचार्यों को सुनना बंद कर दो, जिनवाणी पढ़ना बंद कर दो, हम उड़ा नहीं रहे निमित्तों को, लेकिन हम तो ये कह रहे हैं कि यहाँ ज्ञान प्राप्ति में ये सारी चीजें धर्मास्तिकायवत निमित्त मात्र हैं। जैसे धर्मास्तिकाय गति में निमित्त मात्र है, उसी प्रकार ये भी ज्ञान में निमित्त मात्र हैं। वास्तव में तो ज्ञान आत्मा का आत्मा से ही होता है। इस प्रकार की बात यहाँ पे आचार्य देव कह रहे हैं। आगे देखो क्या कह रहे हैं इसमें, इसका कौन जैसे गतेर इत्यादि से यहाँ कहते हैं वैसे, इसका अर्थ ये है कि जैसे कि युगपत एक साथ भावी गति रूप परिणाम के लिए उन्मुख पदार्थों की अपनी गमन शक्ति ही गति को साक्षात उत्पन्न करती है। यदि धर्मास्तिकाय ही चलाने वाला हो तो कोई लंगड़ा व्यक्ति हो उसको चला के बताए, या जिसके पैर नहीं है उसको चला के बताए, या जो चलना नहीं चाह रहा है उसको चला के बताए, लेकिन धर्मास्तिकाय उसको नहीं चला रहा है। इसका अर्थ है कि धर्मास्तिकाय में चलाने की सामर्थ्य नहीं है। धर्म धर्म द्रव्य धर्म द्रव्य है
स्वयं गति करते हुए।
धर्म, हाँ, वो धर्म द्रव्य चलाने में समर्थ नहीं है कि हमें चलाने में समर्थ हो।
स्वयं
इसलिए देखो क्या कह रहे हैं यहाँ पर, युगपत एक साथ भावी गति रूप परिणाम के लिए उन्मुख पदार्थों की अपनी गमन शक्ति ही, जो उनकी स्वयं की क्रियावती शक्ति है, वही गति को साक्षात उत्पन्न करती है। क्योंकि धर्म ही चलाने वाला हो तो काल द्रव्य को भी चला दे, आकाश द्रव्य को भी चला दे, उनको क्यों नहीं, अधर्म द्रव्य को भी चला दे, सबको चला दे फिर। कि जीव पुद्गली क्यों चल रहे हैं? क्योंकि उनमें स्वयं में गमन शक्ति है, क्रियावती शक्ति है उनकी ऐसी, अपनी गमन शक्ति ही गति को साक्षात उत्पन्न करती है। उनके विकल्पने में, उनके विकल्पने में विकल्पने में अर्थात जब वो चलना नहीं चाहते हो, जिस समय उनकी चलने की इच्छा नहीं है, अर्थात पदार्थों में गमन के प्रति उन्मुखता ना हो। एक तो गति के प्रति उन्मुख है, चलने को तैयार है, चल रहा है, और ये चलना नहीं चाह रहा है, तब उनमें किसी से कुछ करना अशक्य है, तब धर्म द्रव्य कुछ नहीं कर पाएगा, अर्थात उनमें कोई गति उत्पन्न नहीं कर सकता। धर्मास्ति का है तो गति उपग्राहक रूप, गति में निमित्त रूप द्रव्य विशेष है, वह उसको गति को सहकारी कारण मात्र है। इस प्रकार प्रकृत में भी, इस विषय में भी समझना, इसलिए व्यवहार से ही गुरु आदि की सेवा करनी योग्य है। मना नहीं की है यहाँ पे देखो, प्रश्न ऊपर यही था कि फिर तो सेवा आदि करने का मतलब नहीं रहेगा, जब आत्मा ही आत्मा का गुरु है तो फिर कौन किसकी सेवा करे। तो यहाँ कह रहे हैं व्यवहार से सेवा करना योग्य है, क्योंकि निमित्त मात्र तो है। देखो भावार्थ में क्या कह रहे हैं, ज्ञानी अथवा अज्ञानी बनने की योग्यता गुरु के हाथ में है। ये कह रहे हैं क्या यहाँ पे कि नहीं, ज्ञानी अथवा अज्ञानी बनने की योग्यता परद्रव्य के हाथ में नहीं है, अपनी आत्मा में ही है। ये ज्ञानी बनना चाहता है कि अज्ञानी बनना चाहता है? ज्ञानी अथवा अज्ञानी बनने की योग्यता अपनी आत्मा में ही है। गुरु आदि तो बाह्य निमित्त मात्र हैं, वे किसी को ज्ञानी अथवा अज्ञानी नहीं बना सकते। इस गाथा की मूल बात यही है जो यहाँ आचार्य देव कहना चाह रहे हैं कि बाह्य निमित्त मात्र हैं, वो किसी को ज्ञानी अथवा अज्ञानी नहीं बना सकते। इसीलिए हम क्या करें, कौन से गुरु के पास जाएँ, कौन से ग्रंथ को पढ़ें, कौन से ग्रंथ को पढ़ें कि सम्यक दर्शन हो जाए, कौन से गुरु के पास जाएँ। हम भजन भी बोलते हैं, अपना करना हो कल्याण साचे गुरुवर को पहचान। कौन से गुरु के पास जाएँ, किसको पहचाने, कौन से गुरु के पास जाएँ?
वीतरागी। वीतरागी गुरु।
वीतरागी गुरु। लेकिन वीतरागी गुरु भी हमको ज्ञानी नहीं बना सकते ना, परेशानी ये है।
हाँ नहीं वैसे तो अपना अपना आत्मा ही गुरु है।
है ना? तो वास्तव में तो हाँ वो भी देखो व्यवहार भक्ति है, उस भक्ति का भी यदि उस लाइन का अर्थ एक तो गुरु भक्ति गुरु भक्ति में बोलते हैं उसको हम, उसका दूसरा अर्थ भी यहाँ की, यहाँ के परिप्रेक्ष्य में बोले, अपना करना हो कल्याण साचे गुरुवर को पहचान।
आत्मा ही गुरु है।
कल्याण कैसे होगा? साचे गुरुवर को पहचान कर। साचा गुरुवर कौन है? कौन है साचा? सच्चा गुरु कौन है?
निज मैं स्वयं
मैं स्वयं।
अपनी आत्मा।
हूँ निज आत्मा।
आत्मा ही आत्मा का सच्चा गुरु है। तो अपना करना हो यदि कल्याण तो सच्चे गुरुवर को पहचान, उस आत्मा को पहचान, क्योंकि आत्मा ही आत्मा का गुरु है, दूसरा इस जगत में कोई गुरु नहीं है। और भक्ति है, भक्ति में ऊपर कहा ये आचार्य देव ने, व्यवहार आदि से सेवा करना योग्य है, भक्ति करना योग्य है, गुणगान करना योग्य है, गुणों का गान करना ही चाहिए। पदार्थों में परिणमन के लिए <coughs> जो उन्मुख योग्यता होती है उस रूप ही कार्य संपन्न होता है। परिणमन के लिए जो योग्यता होती है पदार्थ में उस रूप ही कार्य संपन्न होता है, क्योंकि कारण अनुविधायिनी कार्याणि, कारण जैसे ही कार्य होते हैं, अन्य पदार्थ तो उसके परिणमन में निमित्त मात्र हैं। तो जैसा कारण होता है कार्य वैसा होता है, तो जैसे निमित्त वैसा कार्य। सही है कि गलत है? कारण अनुविधायिनी कार्याणि, जैसा कारण वैसा कार्य होता है, तो जैसा निमित्त होगा वैसा कार्य हो जाएगा।
नहीं नहीं उपादान गति है कारण।
हाँ, यहाँ जो बात है कारण अनुविधायिनी कार्याणि या उपादान कारण की बात है, उपादान कारण के अनुसार कार्य होता है। जैसा कारण होगा, जैसा उपादान होगा, कार्य वैसा होगा। यदि नरक में जाने का उपादान है तो फिर कार्य भी नरक में जाने जैसा होगा। कारण जैसे ही कार्य होते हैं, अन्य पदार्थ तो उसके परिणमन में निमित्त मात्र हैं। अन्य पदार्थ तो क्या है, निमित्त मात्र है उसके परिणमन में। जैसे महावीर भगवान का जीव है, तो महावीर भगवान के जीव ने जो नारायण का त्रिपृष्ठ नारायण बने वो उसके पूर्व के भव में उन्होंने बंद कर लिया, उन्होंने बंद कर लिया ना नारायण का। क्यों? क्योंकि उनको आगे नरक में जाना है, उपादान उनका ऐसा है। तो उसमें किसका दोष है? उस, उस भाई का दोष है जिसने उनके उपवन को उखाड़ा। उसके बाद ही उन्होंने वहां प्रतिज्ञा ली थी ना, जब उनका उपवन उखाड़ दिया, उनका जो सबसे पसंदीदा उपवन था त्रिपृष्ठ नारायण के पूर्व भव में। तो किसकी गलती है? उस भाई की, जिस भाई की वजह से जिस भाई ने उपवन उखाड़ा कि नहीं, वो तो निमित्त मात्र है।
नहीं।
वास्तव में तो कारण ऐसे कारण था तो कार्य ऐसा ही होना था, इसलिए वो कार्य ऐसा ही हुआ, इसलिए प्रतिज्ञा ऐसी हुई। इसीलिए फिर नारायण बने, फिर आगे नरक गए। तो अन्य पदार्थ तो उसके परिणमन में निमित्त मात्र हैं। प्रत्येक पदार्थ की परिणमन उन्मुखता ही क्षणिक उपादान ही कार्य रूप परिणमता है। कार्य रूप कौन परिणमता है? निमित्त। निमित्त कार्य रूप परिणमता है कि नहीं परिणमता?
हम्म। कार्य बनता है कारण
निमित्त कार्य रूप नहीं परिणमता, कार्य रूप तो उपादान ही परिणमता है। निमित्त तो निमित्त तो परद्रव्य है।
कार्य
परद्रव्य मेरे कार्य में कैसे परिणमेगा? फिर तो उसे फिर तो उसे मुझमें एक में एक होना पड़ेगा, फिर तो उसे मेरा जीव द्रव्य बनना पड़ेगा, जो कि संभव नहीं है। तो कार्य रूप कौन परिणमता है कि कार्य रूप तो उपादान ही परिणमता है। इसीलिए कार्य का मूल कारण, बलवान कारण, मेन कारण, जो भी कहें सफल कारण, वो तो उपादान ही है। जीव और पुद्गल में गमन करने की सेम शक्ति है, इसीलिए जिस समय वे अपनी क्रियावती शक्ति से जिस प्रकार का परिणमन उन्मुखता से गमन करते हैं, उस प्रकार से उस समय धर्म द्रव्य उनके गमन में निमित्त मात्र होता है। यदि यदि जीव पश्चिम से पूर्व की तरफ चल रहा है तो धर्म द्रव्य उसको पूर्व से पश्चिम की तरफ लेके जा सकता है क्या? नहीं लेके जा सकता, क्योंकि उसमें सामर्थ्य नहीं है। अब ये कहा जा रहा है कि देखो धर्म द्रव्य की वजह से यह जीव पश्चिम से पूर्व की तरफ चल रहा है, लेकिन वास्तव में धर्म द्रव्य नहीं चला रहा है, चल तो वो अपनी योग्यता से रहा है। ये धर्म द्रव्य चलाने वाला है तो उसको रिवर्स में चला के बताए जिस समय वो आगे बढ़ रहा है, जो कि संभव नहीं है। उस प्रकार से उस समय धर्म द्रव्य उनके गमन में निमित्त मात्र होता है। परिणाम के प्रति पदार्थों की उन्मुखता, अभी पदार्थों की उन्मुखता क्या है? उसकी तत्समय की योग्यता। परिणाम के प्रति पदार्थों की उन्मुखता ही उस समय की योग्यता ही कार्य का साक्षात उपादान कारण है। अब जो तत्समय की योग्यता है ना, वो उसका उपादान कारण है। तत्समय की जो योग्यता है वो, इसलिए उसको क्षणिक उपादान कहा है ऊपर, है ना, क्षणिक उपादान है वो, क्योंकि तत्समय की योग्यता है। <clears throat> गुरु शिष्य को समझाते हैं, यह व्यवहार नय का निमित्त का कथन है, अर्थात शिष्य अपनी उपादान शक्ति से सीखे तो गुरु निमित्त मात्र कहलाते हैं। यह कथन कार्य की उत्पत्ति के समय अनुकूल कौन सा निमित्त था, उसका ज्ञान कराकर उस ओर का झुकाव छुड़ाने के लिए है, ऐसा समझना चाहिए। क्या कह रहे हैं इस लाइन में देखो, यह कथन कार्य की उत्पत्ति के समय अनुकूल कौन सा निमित्त था, तो ये बात निमित्त को बतलाने के लिए है, क्या बतलाने के लिए है?
गुरु निमित्त मात्र कहलाते हैं, ये बात निमित्त को बतलाने के लिए है, क्या बतलाने के लिए है? बताइए।
कार्य होगा तो कारण बाद निमित्त कारण होगा ही होगा।
अपन को तो समझना है, बताने के निमित्त को नहीं है।
नहीं तो निमित्त को निमित्त को बता रहे हैं <clears throat> तो निमित्त की चर्चा किस लिए की है?
छुड़ाने के लिए है,
निमित्त को बताने के लिए?
उसका ज्ञान कराने के लिए। निमित्त का,
हाँ, इतना आंसर नहीं है, आंसर अधूरा है।
निमित्त निमित्त का ज्ञान कराना उस और का झुकाव छुड़ाने के लिए है।
निमित्त का ज्ञान कराकर निमित्त से कार्य नहीं होता ये बताने के लिए, निमित्त कुछ नहीं है ये बताने के लिए, निमित्त को भी इसलिए बताया जा रहा है कि निमित्त कुछ नहीं करता।
योग का बताने के लिए। हम्म।
हाँ।
उपादान निमित्त है।
निमित्त की निमित्त की चर्चा भी इसलिए कर रहे हैं वो कि इसी को मांग के मत बैठ जाना, सब कुछ ये, ये कुछ नहीं कर रहा है।
हम्म।
<coughs> तो भाई यहाँ पर कह रहे हैं यह कथन कार्य की उत्पत्ति के समय अनुकूल कौन सा निमित्त था उसका ज्ञान कराकर उस ओर का झुकाव छुड़ाने के लिए है।
हम्म।
अभी कोई व्यक्ति बीमार पड़ जाए उसका इलाज कौन करता है? कि डॉक्टर करता है। बीमारी किसने दूर की? कि डॉक्टर ने दूर की बीमारी। तो अब वो यदि ये समझ के बैठ जाए कि बीमारी कौन दूर करता है, कि डॉक्टर <coughs> दूर करता है, तो उसका कार्य सिद्ध होगा कि नहीं होगा?
अच्छा निमित्त।
नहीं।
नहीं होगा।
कारण तो योग।
फिर फिर वो क्या करेगा? फिर वो पूरी तरीके से वह डॉक्टर पर आश्रित है। अब जब डॉक्टर नहीं बचा पाएगा ना उसको, तो फिर वो क्या कहेगा? अब डॉक्टर को भी भला बुरा बोलेगा, डॉक्टर से कुछ करेगा, क्योंकि उसको क्या लग रहा है यही है बचाने वाला, ये मुझे बचा क्यों नहीं रहा है, ये डॉक्टर ही तो बीमारी को दूर करता है, मेरी बीमारी को दूर क्यों नहीं कर रहा है? तो डॉक्टर ने बीमारी दूर की, ये बात <laughs> इसका ज्ञान भी इसलिए कराया कि वास्तव में डॉक्टर तो निमित्त मात्र था, दूर डॉक्टर ने नहीं की। तुम्हारे स्वयं के <coughs> तुम्हारे स्वयं के उदय से, तुम्हारे स्वयं के उदय अनुसार बीमारी स्वयं दूर हो गई। डॉक्टर तो निमित्त मात्र था, डॉक्टर के आश्रित मत हो जाना, डॉक्टर के भरोसे मत बैठे रहना। वैसे ही यहाँ पर कह रहे हैं कि सहारा लेना, लेकिन उनके ही भरोसे मत बैठे रहना। जिनवाणी का भी आश्रय लेना, गुरु का भी आश्रय लेना, देव का भी आश्रय लेना, लेकिन उन्हीं के भरोसे मत बैठे रहना कि उन्हीं के भरोसे बैठ जाओ, कि देव के भरोसे, कि गुरु के भरोसे, कि शास्त्र के भरोसे, इनके भरोसे मत बैठ जाना। ये कहना चाह रहा है यहाँ पर, उन, उस ओर का झुकाव छुड़ाने के लिए है, देव की तरफ का झुकाव छुड़ाने के लिए, <clears throat> गुरु की तरफ का झुकाव छुड़ाने के लिए, शास्त्र की तरफ का झुकाव छुड़ाने के लिए। <clears throat> यह कथन कारक की उत्पत्ति के समय अनुकूल कौन सा निमित्त था उसका ज्ञान कराकर उस ओर का झुकाव छुड़ाने के लिए है, ऐसा समझना चाहिए। वस्तुतः कोई किसी को सिखा नहीं सकता, क्योंकि यह सिद्धांत है कि सर्वद्रव्य अपने अपने स्वभाव से उत्पन्न होते हैं, अन्य द्रव्य से अन्य द्रव्य के गुणों की उत्पत्ति नहीं की जा सकती।
हम्म।
मुझे ऐसा लग रहा है ये भावार्थ भी हो गया था पिछली क्लास में शायद, अभी ऐसा याद आ रहा है। चलो कोई बात नहीं।
हो गया हो गया था।
वस्तुतः कोई <coughs> ये समय जी की गाथा देखकर याद आया है।
इस बार चल गई थी।
वस्तुतः कोई किसी को सिखा नहीं सकता, क्योंकि यह सिद्धांत है कि सर्व द्रव्य अपने अपने स्वभाव से उत्पन्न होते हैं, अन्य द्रव्य से अन्य द्रव्य के गुणों की या गुणों के परिणमन की, अर्थात पर्याय की उत्पत्ति नहीं की जा सकती। जब गुणों की नहीं होगी तो गुणों के परिणमन की कैसे हो, हो सकती है? वो भी नहीं हो सकती। <clears throat> इसलिए समय सार की गाथा का रेफरेंस भी दिया हुआ है नीचे। छयों द्रव्यों की देखो यहाँ ये कहा ना ये सिद्धांत है और ऊपर की गाथा में इस गाथा की उत्थानिता थी वहाँ पर कहा था अब सिद्धांत आता है। अर्थात सिद्धांत विरुद्ध बात होती है यदि हम ऐसा माने कि गुरु से ज्ञान होता है यदि हम ऐसा माने कि शास्त्र से ज्ञान होता है तो सिद्धांत विरुद्ध बात होती है। क्या सिद्धांत विरुद्ध बात होती है? वो सिद्धांत ये है कि सर्व द्रव्य अपने अपने स्वभाव से उत्पन्न होते हैं, अन्य द्रव्य से अन्य द्रव्य के गुणों की उत्पत्ति नहीं की जा सकती। <clears throat> छयों द्रव्यों की अपनी विकारी अथवा <clears throat> अविकारी पर्यायों में सभी निमित्त धर्मास्ति कायवत निमित्त मात्र हैं। प्रेरक और उदासीन निमित्त उनके भेद को प्रकाशित करते हैं, परंतु उपादान के प्रति तो वे सदा धर्मास्ति कायवत उदासीन निमित्त मात्र हैं। प्रेरक निमित्त भी नहीं कह रहे उनको। उनको यहाँ प्रेरक निमित्त भी नहीं कह रहे, उदासीन निमित्त कह रहे हैं, उदासीन निमित्त मात्र हैं। अब शिष्य कहता है, देखो क्या प्रश्न है अगला, कि आत्म स्वरूप का अभ्यास किस प्रकार किया जाए? अब आप कह रहे हो कि भैया आत्मा ही आत्मा का ज्ञान कर सकता है, आत्मा ही आत्मा को ज्ञान करा सकता है, और कहीं से ज्ञान होगा नहीं तो उस आत्मा का ज्ञान कैसे करें? उस आत्मा का ध्यान कैसे करें? उस आत्मा को कैसे जाने? इस इस तरीके का प्रश्न है ये कि उसका अभ्यास कैसे करें आत्मस्वरूप का। अब आपने कह दिया शास्त्रों से ज्ञान होता नहीं, गुरु से ज्ञान होता नहीं है, तो अभ्यास <coughs> कैसे करें? <clears throat> यह अभ्यास के प्रयोग के उपाय संबंधी प्रश्न है कि उस अभ्यास का प्रयोग का क्या उपाय है, उस अभ्यास का प्रयोग कैसे करें। किसी जगह अभ्यास कथ्यते, अभ्यास <coughs> कहा जाता है, ऐसा पाठ है। <clears throat> <clears throat> वहाँ इस संदर्भ में बारंबार प्रवृत्ति लक्षणात्मक अभ्यास अच्छी तरह प्रसिद्ध है। उसके स्थान पर नियम आदि रूप से अभ्यास संबंधी उपदेश किया जाता है, ऐसा अर्थ है। इस प्रकार संवृत्ति स्वयं संवेदन संबंधी कहा जाता है कि वे कैसा है अभ्यास, स्वयं संवेदन गम्य है। ऐसे पाठ की अपेक्षा से उत्तम पातनिका का भी व्याख्यान समझना, अर्थात साथ साथ संवृत्ति का भी वर्णन समझना। गुरु को ही इन दोनों वाक्यों की व्याख्या करने योग्य है। एक तरफ़ तो कह रहे हैं कि स्वयं संवेदन से अभ्यास और एक तरफ़ अभ्यास संबंधी उपदेश भी दे रहे हैं। तो इन दोनों वाक्यों की व्याख्या करने योग्य है। शिष्य के बोध के लिए गुरु कहते हैं। देखो क्या कह रहे हैं गुरु, छत्तीस नंबर की गाथा पढ़ते हैं, थोड़ी सी समय है अभी। अब अभव चित अभवती चित्त विक्षेप एकांते तत्व संस्थिति। अभव अभव अभवत चित्त विक्षेप एकांते तत्व संस्थिति। अभ्यस्येद वियोगेन योगी तत्वं निजात्मना। अभव अभवत अभवत चित्त विक्षेप। आभवत नहीं होता है। चित्त विक्षेप जिसके चित्त में विक्षेप है उसको तो नहीं होगा, या कहें हम नहीं होता है चित्त में विक्षेप जिसके। दोनों तरीके का अर्थ करेंगे इसका। नहीं होता है चित्त में विक्षेप जिसके, या हम कहें जिसके चित्त में विक्षेप होता है उसके नहीं होता है। क्या नहीं होता है वो आगे बताएँगे। तो अभवत चित्त विक्षेप एकांते तत्व सन स्थिति। तत्व संस्थिति अर्थात तत्व में भले प्रकार स्थित होना, एकांते अर्थात एकांत स्थान में, एकांत स्थान में तत्व में भले प्रकार स्थित कौन होगा कि जिसके चित्त में क्षोभ नहीं है, जिसका चित्त शांत है। ये कहना चाह रहे हैं यहाँ पे कि हमको आत्मा का ध्यान करना है, तो आत्मा का ध्यान कैसे करें कि आत्मा का ध्यान करना है और गैस पर हमने दूध रख दिया गर्म करने के लिए और ध्यान करने बैठ गए, तो ध्यान कर पाएँगे फिर हम कि ध्यान नहीं कर पाएँगे फिर हम, क्योंकि चित्त शांत नहीं है हमारा, हमारा चित्त तो दूध पे लगा हुआ है।
कि जो विकल्प हैं, इन विकल्प, जब ये विकल्प नहीं होंगे, जब इस क्षोभ से रहित होगा यह जीव, जिसके चित्त में इस प्रकार के विकल्प नहीं होंगे, वही जीव तत्व में <laughs> भली प्रकार स्थित हो सकता है। इसलिए अभ्यास करने की प्रेरणा भी उसको दे रहे हैं। क्या कह रहे हैं यहाँ पर? एकांते तत्व संस्थिति, एकांत में बैठकर तत्व में भली प्रकार से स्थित होना। अभ्यसेद वियोगेन योगी तत्वम निजात्मनः, योगी तत्वम निजात्मनः। योगी अर्थात योगी को तत्वम निजात्मनः अपने आत्म तत्व का अभ्यसेत अभ्यास करना अभियोगेन सावधानी पूर्वक, सावधानी पूर्वक अर्थात आलस्य निद्रा आदि को त्याग कर, प्रमाद रहित होकर, प्रमाद रहित होकर चित्त में क्षोभ ना होने पर योगी अपने आत्म तत्व का अभ्यास कर सकता है, जो तत्व में भले प्रकार से स्थित है। अर्थात जो जीव, जिस जीव का चित्त चलायमान है, वह वह जीव आत्मा का ध्यान नहीं कर सकता। ये यहाँ कहना चाह रहे हैं कि अभ्यास करने के लिए, ध्यान करने के लिए चित्त में क्षोभ नहीं होना चाहिए। कि भाई चित्त में क्षोभ है तो हमको लग रहा है कि हमारे चित्त में क्षोभ है, लेकिन हम सुन तो रहे हैं, हम सुन तो रहे हैं। तो यहाँ आचार्य देव कह रहे हैं कि यदि आपके चित्त में क्षोभ है, यदि आपके चित्त में किसी प्रकार का विकल्प है और उस विकल्प के साथ यदि आप सुनने आए हो तो आपको लग तो रहा है कि मैं सुन रहा हूँ, लेकिन वो आपका अभ्यास नहीं है, क्योंकि वो आपका सुनना सुनना नहीं है। या ये कहना चाह रहे हैं, इसको सब पे लगाएँगे हम, सुनने पर भी पढ़ने पर भी। हमको लग रहा है कि हमारे चित्त में क्षोभ है और हम पढ़ लें, हम पढ़ तो रहे हैं, देखो कि आप पढ़ तो रहे हो लेकिन अभ्यास नहीं है ये आपका। पढ़ना सुनना किसके लिए किया जा रहा है कि अभ्यास करने के लिए। कि अब हम हम सुन क्यों रहे हैं, जिनवाणी सुनी क्यों जाती है कि तत्व का अभ्यास करने के लिए। जिनवाणी पढ़ते क्यों हैं कि तत्व का अभ्यास करने के लिए। लेकिन अब यदि हमारे चित्त में क्षोभ है, किसी प्रकार का विकल्प है, किसी भी प्रकार का कैसा भी विकल्प है, तो हम सुन तो रहे हैं, हमको दिखाई तो दे रहा है कि हम सुन रहे हैं, हम पढ़ तो रहे हैं, लेकिन वो पढ़ते सुनते <laughs> हुए भी वो अभ्यास नहीं है हमारा।
हम्म।
अभ्यास कब हो सकता है? जब चित्त में क्षोभ ना हो। पहली कंडीशन क्या डाली? चित्त में क्षोभ ना हो। और दूसरी कंडीशन क्या डाली? सावधानी पूर्वक, अर्थात आलस्य में नहीं, निद्रा आदि में नहीं। अब हमें आलस आ रहा है और हम ऊपर से कुछ सिराना लगा के बैठे हैं या ऐसे बैठे हैं, सावधानी पूर्वक नहीं बैठे, तो हमको लग तो रहा है कि हम सुन रहे हैं, लेकिन वो सुनना सुनना नहीं है, क्योंकि अभी हम आलस्य में हैं।
तो जब तक यह जीव आलस में होगा, आलस्य के समय सुना गया, पढ़ा गया, इसका अभ्यास नहीं है। ये कहना चाह रहे हैं आचार्य देव यहाँ पर कि एक तो चित्त में क्षोभ ना हो, सावधानी पूर्वक।
उत्साह से उत्साह से श्रवण करें।
हाँ?
है डॉक्टर साहब? उत्साह पूर्वक जिनवाणी सुने अंदर में उछाल आए।
हाँ इसलिए इसलिए देखो आचार्यों ने इसलिए तो कहा है तत्व प्रीति चित्तेन।
हाँ प्रीति से।
प्रीति चित्त से सुनेगा तो उसको कहा है कि जो प्रीति चित्त से सुन ही नहीं रहा है उसके लिए तो कुछ है ही नहीं। जिसका चित्त प्रीति में नहीं है, जिसका चित्त उत्साह पूर्व उत्साह नहीं है, उत्साह किसका होना चाहिए कि हमको सुनने का उत्साह तो है कि <coughs> सुनने का उत्साह तो है, लेकिन आपके चित्त में क्षोभ है कि नहीं?
है जी से अंदर में उल्लास आना चाहिए। हम्म।
कि आपके चित्त में क्षोभ है और सावधानी पूर्वक भी नहीं सुन रहे हैं तो फिर वो सुनना सुनना आपको सुनने का उत्साह नहीं है, आपको अभ्यास करने का उत्साह नहीं है, आप सुन रहे हो बेशक, फिर उसको हम उत्साह नहीं कहेंगे, उत्साह पूर्वक नहीं सुन रहे हो, फिर तो आप फॉर्मेलिटी पूर्वक सुन रहे हो, फिर तो आपकी फॉर्मेलिटी है सुनना, उसको फॉर्मेलिटी कहेंगे हम कि वो तो क्या हो गई, फॉर्मेलिटी हो गई। कि जैसे मान लो किसी ने <clears throat> नियम ले लिया कि मैं बिना जिनेन्द्र देव के दर्शन किए कुछ खाऊँगा पीऊँगा नहीं, किसी ने ऐसा नियम ले लिया। अब किसी ने ऐसा नियम ले लिया, अब बेचारा डेली जाता है जिनेन्द्र देव के दर्शन करके, तो उत्साह पूर्वक दर्शन करने जा रहा है कि उत्साह पूर्वक नहीं जा रहा है, उत्साह नहीं है उसको। सुमित प्रकाश जी ऐसा कहते हैं यहाँ पे कि वो जैसे लाइसेंस रिन्यू कराने जाते हैं ना हम, वैसे वो डेली खाने का लाइसेंस रिन्यू कराने जा रहा है भगवान के सामने कि मुझे खाने का लाइसेंस रिन्यू कराना है आज का, कल का तो पूरा हो गया, खाने का लाइसेंस रिन्यू कराने जा रहा है।
हम्म। हम्म।
उत्साह नहीं है उसको, उसको उत्साह नहीं कहेंगे हम।
हम्म।
तो उसी प्रकार हम फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए कह रहे हैं तो उत्साह नहीं है। <coughs> ठीक है, उत्साह की बात आपने कही, इसलिए उत्साह पूर्वक तो होना ही चाहिए, लेकिन चित्त में क्षोभ होगा तो उत्साह नहीं होगा।
हम्म।
दोनों दोनों का कनेक्शन है। क्षोभ क्षोभ होगा तो उत्साह नहीं होगा, उत्साह होगा तो क्षोभ नहीं होगा, उत्साह होगा तो फिर
पंडित जी क्षोभ से मीन्स विकल्प है।
हाँ
क्षोभ से मतलब विकल्प होना।
राग
हाँ विकल्प भी कह सकते हैं, दुख भी कह सकते हैं क्षोभ को। क्षोभ शब्द का प्रयोग दुख के लिए भी किया जाता है। हम उसमें ये भी कह सकते हैं कि उसको यदि देखो विकल्प, यदि हम क्षोभ शब्द का अर्थ विकल्प करें तो एक तो विकल्पातीत दशा जब होगी जब होगी निर्विकल्प दशा, निर्विकल्प दशा तो हो नहीं रही अभी, है ना। तो उस विकल्प को यदि हम काउंट करेंगे तो उस प्रकार के विकल्प का तो नहीं, लेकिन हम ये कह सकते हैं जो परद्रव्य के प्रति कुछ करने का विकल्प है, कुछ खाने का विकल्प है, या हम ऐसा कर देंगे, हम ऐसा कर देंगे, या किसी के प्रति हमारा कुछ कर, किसी प्रकार का करने का विकल्प है, हमें इससे अभी ये बोलना है, लेकिन अभी नहीं बोल रहे, अभी सुनने का टाइम हो गया हमारा, अभी एक घंटे सुन लेते हैं फिर हम इससे बोलेंगे। तो तुम्हारा विकल्प तो वही चल रहा है कि हम एक घंटे बाद हमें इससे ये बोलना है। तो अब आपके जो विकल्प था ना बोलने का परद्रव्य दूसरे को, वो विकल्प अभी टूटा नहीं है आपका, और आप उस विकल्प के साथ ही गए हो, तो आपके चित्त में क्षोभ है, आप क्षोभ से रहित नहीं है अभी। या तो या तो उसको बोल के जाओ, आपको बोल के जाना है तो, या फिर आप विकल्प को तोड़ के जाओ कि नहीं हो गया जो हो गया, हम कुछ नहीं बोलेंगे, या तो विकल्प को तोड़ के जाओ, या यदि आप विकल्प को तोड़ के नहीं जा रहे हो तो विकल्प साथ में लेकर जा रहे हो।
कलुषित चित्त
साथ में लेकर जाना अर्थात क्षोभ को साथ में लेकर जाना, आपका चित्त क्षोभ रहित नहीं है, और चित्त क्षोभ रहित नहीं है तो अभ्यास नहीं हो सकता आत्म तत्व का, तत्व अभ्यास नहीं हो सकता फिर। और तत्व अभ्यास नहीं हो रहा है तो फिर वो फिर कुछ भी नहीं हो रहा है, क्योंकि सबका एक ही प्रयोजन था तत्व अभ्यास, दूसरा तो कोई प्रयोजन ही नहीं है, दूसरा तो कोई कार्य ही नहीं है हमारा, एक कार्य ही प्रयोजन ही यही है तत्व अभ्यास। जिनेन्द्र देव के दर्शन का प्रयोजन भी तत्व अभ्यास है, जिनवाणी का अभ्यास भी तत्व अभ्यास है, सुनना भी तत्व अभ्यास का सारा प्रयोजन हमारा तत्व अभ्यास है, दूसरा हमारा कोई प्रयोजन नहीं है। अब तत्व अभ्यास ही नहीं होगा तो हमारा प्रयोजन ही व्यर्थ हो गया, फिर चाहे हम कुछ भी कह रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं इसके चित्त में क्षोभ नहीं है, एक कंडीशन, और सावधानी पूर्वक, इन दो कंडीशन के साथ में जो जीव तत्व में भले प्रकार स्थित है, ऐसा योगी उसको कह रहे हैं अपने आत्म तत्व का अभ्यसित अभ्यास करना, तभी अभ्यास हो सकता है, उसके बिना अभ्यास संभव नहीं है। इस प्रकार की बात यहाँ पर कह रहे हैं आचार्य पुरुषोत्तम स्वामी।
क्षम का
इस पर बाकी चर्चा हम, हाँ कुछ कह रहे हैं आप?
क्षम का मतलब राग द्वेष होता है राग द्वेष।
मैंने कहा ना उसको राग, राग द्वेष उसको
में आया ना मोह क्षम से रहित।
संसार में तो राग द्वेष है पर यहाँ पर
मैंने भाई कहा क्षोभ, क्षोभ के अर्थ बहुत सारे हैं, बहुत जगह पर आपको दुख की जगह भी
कलुषित चित्त।
नहीं इसमें भी
हम्म अलग
क्षोभ शब्द का प्रयोग मिलेगा, क्षोभ के अर्थ विकल्प में भी आएगा, राग द्वेष में भी आएगा,
हाँ अलग अलग लगेंगे ना। हाँ हाँ सभी आ जाएँगे।
है ना, सब में आएगा, उसमें दुख में भी आएगा, दुख के विकल्प हैं यदि आपके, क्योंकि राग द्वेष भी दुख रूप ही है, राग द्वेष है तो दुख है, तो क्षोभ के अर्थ बहुत जगह पे आते हैं बहुत प्रकार से, है ना।
हम्म हम्म
तो उसको उस, उस रूप में समझना जो यहाँ कहना चाह रहे हैं, क्षोभ का अर्थ राग द्वेष भी ले सकते हैं यहाँ पे, जिसके चित्त में राग द्वेष है, जिसके चित्त में राग द्वेष नहीं है वो भली प्रकार अभ्यास कर सकता है, आत्म तत्व का अभ्यास।
हम्म, हाँ
लेकिन अब मैंने राग द्वेष का अर्थ इसलिए नहीं किया है क्योंकि अब अब आप कहोगे राग द्वेष तो है, फिर अभ्यास कैसे करेंगे? राग द्वेष तो सम्यक सम्यक दृष्टि जीव को भी है, फिर वो अभ्यास कैसे करेगा?
हम्म। हम्म।
तो फिर उस आ, उस फिर उस प्रकार के राग द्वेष को नहीं लेंगे हम, तीन चौकड़ी को हटाएँगे, फिर अनंतानुबंधी की बात करेंगे, फिर उस प्रकार की बातें उसमें शामिल होंगी।
हम्म।
तो उसको भी हम अर्थ को ले सकते हैं, क्षोभ को, राग द्वेष का अर्थ भी ले सकते हैं, जिसके चित्त में राग द्वेष नहीं है, समता भाव पूर्वक, जो समता भाव पूर्वक सुन रहे हैं, समता भाव पूर्वक पढ़ रहे हैं, उनके तत्व अभ्यास होता है। बाकी बाकी चर्चा इसकी कल करेंगे, विचार करना। और कोई शंका हो आपकी तो पूछ सकते हैं। जिनवाणी स्तुति करते हैं।
अभी क्या समय चल रहा है वहाँ का?
कुछ पूछ रहे हैं? निज निधि निज में बताई, यह अनंत उपकार है, उसके लिए
मैं मैं आर के लिए
वंदना सत बार है।
वंदना सत वंदना सत बार।
वंदना सत बार।